Rajasthan में मानसून की बरसात का दौर जारी है। लगातार जो है प्रदेश के अलग अलग इलाकों में कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश दर्ज की जा रही है। इसके साथ ही आज जो है मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से प्रदेश के 9 जिलों में बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है, जबकि प्रदेश के 21 जिलों में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। प्रदेश के 9 जिलों में जहां तेज बारिश का अलर्ट जारी किया है, वहां मध्यम से मूसलाधार बारिश होने की संभावना है और इसके चलते जो मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से एडवाइजरी भी जारी किया गया की गई है, जिसमें कहा गया है कि जहां भारी बारिश की संभावना है वहां निचले इलाकों में पानी भरने के भी आसार हैं। इसके साथ ही जो बरसाती नदी नाले हैं उनमें पानी की आवक अचानक तेज होने के आसार हैं। इसके साथ ही जो सड़क और अंडरपास है वहां भी जल जमाव जैसी स्थिति बनने के आसार हैं, जिसके चलते लोगों को सावधानी रखने की हिदायत भी जारी की गई है। इसके साथ ही प्रदेश के कई इलाकों में जो है बादल गरजने और बिजली कड़कने की भी संभावना जताई जा रही है। इस एडवाइजरी में कहा गया है कि जहां बादल गरजने और बिजली कड़कने जैसे हालात हो तो वहां पर लोगों को सुरक्षित स्थान पर शरण लेनी चाहिए। पेड़ के नीचे जो है वो बिजली कड़कने के दौरान शरण नहीं लेनी चाहिए। इसके साथ ही बरसाती नदी नालों की जो रपट और पुल है वहां पर वाहन चालकों को सावधानी से वाहन चलाने की हिदायत दी गई है। जहां जल जमाव की स्थितियां हैं वहां से दूर रहने की हिदायत भी दी गई है। इसके साथ ही मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से जो रिसर्च जारी किया गया है उसमें बताया गया है कि आज मध्य प्रदेश के और Rajasthan के कुछ इलाकों में कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है और अगले दो तीन दिनों में कम दबाव वाला ये क्षेत्र जो है डीप होकर पश्चिमी हिस्से में खिसकेगा। इस डीप डिप्रेशन के चलते अगले दो तीन दिनों में जो है Rajasthan के पूर्वी और दक्षिणी भाग में जो है तेज बरसात और कहीं-कहीं अत्यंत तेज बरसात होने की चेतावनी जारी की गई है। इस डीप डिप्रेशन के कारण जो है Rajasthan के दक्षिणी भाग में कमोबेश 40, 50, 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चल सकती है और कहीं मूसलाधार बारिश होने के आसार जताए जा रहे हैं, जबकि कई इलाकों में अत्यंत तेज बारिश होने के भी आसार जताए जा रहे हैं। इसके साथ ही Rajasthan में जो है 28 अगस्त के बाद तेज बारिश की जो गतिविधियां हैं उनमें कमी आने के आसार भी जताए जा रहे हैं। जयपुर से ईटीवी भारत के लिए विकास व्यास।